हेलो गाइज वेलकम बैक तू अनदर वीडियो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे मैं हूँ अनोन फाक्स तो आज हम कुछ अजीब से घरों के बारे में बात करने वाले और इस वीडियो में आप देखेंगे एक ऐसा घर जो पूरा कांस से बना है और दुनिया का सबसे पतला घर और सबसे छोटा घर और भी अजीब घर है वीडियो के अंदर सो लेट स्टार्ट दा वीडियो नमबर वन ट्रांस्परेंट हाउस इन टोकियो जापान ये घर जापान के टोकियो शेहर में स्तीत है इस घर का एक्स्टेरियर ट्रांस्परेंट है और सीलिंग भी ट्रांस्परेंट है यहां तक की घर के अंदर की दिवारे भी ट्रांस्परेंट है सिर्फ इस घर का bathroom ही है तो transparent नहीं है और बाकी घर का पूरा हिस्सा transparent है इतम glass के जैसा Number 2 Skateboard House Malibu California यह घर California के Malibu शहर में है और यह skate champion पियर आंड्रेस का घर है यहां हर एक दिवार इस प्रकार बनाया गया है कि यहां दिवारों पे ही skate किया जा सके यहाँ घर तीन हिस्सों में बाटा है, पहले हिस्सों में लीविंग रूम, डाइनिंग रूम और कीचन, दूसरे पार्ट में है एक बेडरूम और एक कीचन, और थर्ड पार्ट में है एक स्केटिंग प्राक्टिस एरिया, यहाँ के फरनीचर पे भी स्केट किया जा सकता है कमरे से दूसरी कमरे में जाने के लिए सीडियों का इस्तिमाल किया जाता है यह घर पूरा वाइट कलर किया गया है यह एक किचन, डाइनिंग रूम, बातरूम और बेडरूम भी है वे सिंगल बेड, है ना अमेजिंग घर यह एक सौफू उचा वाटर टावर है जिसे एक सिंगल पैमिली घर में कनवर्ड किया गया था इस घर में दो गैरेज, मतलब पार्की एरिया है और दो बेडरूम, और एक बड़ा किचन और एक मल्टी परपस रूम है यह घर में एक शांदार दिखने वाला टैरे से जहां से शहर का नजारे का लुफ्ट उठाया जा सकता है नमबर फाइ, चाइंड सीसेल, हाउस मैक्सिको यह घर मैक्सिको सिटी पे स्तित है और यह एक बड़ा सा सीसेल जैसे दिखता है इस घर में एक ऐसी दिवार है उसे इस प्रकार कलर किया गया है कि जब उसके अंदर बैठे हो तो एक रेंबो इफेक्ट दिखाई देता है यहां तक कि इस घर का इंटेरियर भी सीसेल जैसे दिखता है पर यहां पर पब्लिक को जाना मना है यह सबसे मज़ेदार और अजीब घर है यह 1762 स्क्वार फूट का घर है जिसमें तीन फ्लोर है और इस घर की एक तरफ सिडिया लगी है और दूसरी तरफ स्लाइड जहां से नीचे जाना होता है मतलब कि उपर सिडियों से जा और नीचे स्लाइड से आफ है न मज़ेदार घर यह एक ऐसा घर है जहां रहने को डर लग सकता है यह एक घर क्लिफ पर लटका हुआ है इस घर में 5 फ्लोर से जिसमें से सबसे उपर वाला हिस्सा पार्किंग एरिया है इस घर के तीनों और समुद्वर है जिसका लुफ्ट उठाया जा सकता है पर इसमें रहने के लिए डैर होना चाहिए हाँ और यह घर और अस्टेलिया में स्तित है होलन के मशूर से एक नाम की एक आर्टिटिक्चर ने दो चर्चों के एक मौडन हाउस बना दिया यह घर भले से अंदर से मौडन हाउस दिखता है पर कुछ चीजे जैसे की दिवारे और सीलिंग नहीं बदले गये है जिससे पता चलता है कि यह पहले चर्च था पर अभी से मौडन हाउस में कनवर्ट कर दिया गया है यह घर पूरा उल्टा बनाया है यह घर सिर्फ यूरिस को देखने के लिए ही इस्तिमाल किया जाता है क्योंकि इस घर में कोई रह नहीं सकता कारण यह घर पुरा उल्टा है यह भले ही सुनने में अजीब लगता है पर देखने में मज़ेदार है आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो थैंक्यू वेरी मच्च पर आपने अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल आइगन को भी कर दो ओन यह जर्मनी के एक आर्टिटेक्चर द्वारा बनाया गया है और यह दुनिया का सबसे छोटा घर है यह घर सिर्फ तीन स्क्वार फिट का ही है और यह घर में बैटली की और सोने की जगह भी है इस घर में एक रूप, एक लॉकेबल डोर, एक विंडो और एक टेबल है जहां आप अपने काम कर सकते है यहां ना बातरूम है ना ही किचन यह 2012 में बनाया गया था अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब किये बिना मत जाना मिलते हैं अगले फ्राइडे को नई वीडियो के साथ थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो